बहरत के विकेट कीपर बल्लेबाद रिशपपन्थ आज कोरोना पॉजिटिव पाए गए उन्होंने आठ दिन पहले ही एक कोविट प्रशिक्षन लिया था वहीं आपको बता दे कि कोरोना संक्रमित होने की वज़े से रिशपपन्थ बाकी भारतिय टीम के साथ दरहम नहीं जाएंगे जहां टीम इंग्लेंड के खिलाफ पांच मैचों की टेस्सी रिस्ते पहले अभ्यास मैच खेलेगी वहीं आपको बता दे कि 13 मौई को कोविट वैक्सीन की पहली खुराक रिशपपन्थ ने ली थी और हाल ही में उन्हें इंग्लेंड और जर्मनी के बीच यूरो 2020 मैच के दोरान स्पॉट किया गया था रिशपपन्थ के करोनो पॉजिटिव होने की जानकारी भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी BCCI के उपध्यक्ष राजिव शुकला ने दी उन्होंने कहा कि कोई अन्य खिलाडी वायरिस से प्रभावित नहीं हुआ है हाला कि एक खिलाडी की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है लेकिन वह पिछले आठ दिनों से आइसोलेशन में है वह टीन के साथ किसी होटल में नहीं रह रहा इसलिए कोई अन्य खिलाडी प्रभावित नहीं हुआ है वही टीम इंडिया इंग्लेंड के खिलाफ अगामी पांच मैचों के टेस्ट सीरिस की तैयारियों की तहट डरहम में अभ्यास मैच खेलने के लिए तैयार है अभ्यास मैच 20 जुराई से शुरू होंगे वही इंग्लेंड भारत टेस्ट रंकला अगले महीने शुरू होने वाली है जो विश्व टेस्ट चैंपियंशिप के दूसरे चक्र की शुरुवात होगी